और कर्नाटक चुनाव को लेकर TV9 Bharatvarsh से BJP अध्यक्ष JP Nadda ने एक्सक्लूसिव बातचीत की है। कर्नाटक में बहुमत की सरकार बनने जा रही है, ये नड्डा ने कहा। राहुल टुकड़े-टुकड़े गैंग को प्रोत्साहित करने वाले नेता हैं। कांग्रेस मानसिक दिवालियापन से गुजर रही है। JP Nadda ने आरोप लगाया, कांग्रेस देश को खंडित करना चाहती है।
BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष JP Nadda जी हैं हमारे साथ, बातचीत करते हैं। नड्डा जी, कर्नाटक में चुनाव का आज आखिरी दिन है प्रचार का। आप आज के डेट में कैसे असेसमेंट करते हैं कर्नाटक चुनाव को, अब जबकि आज पाँच बजे सब चुनाव प्रचार बंद हो जाना है?
देखिए, मुझे बहुत उत्साह दिख रहा है और भारतीय जनता पार्टी के प्रति एक उमंग है। लोग भारतीय जनता पार्टी को आशीर्वाद देना चाहते हैं, प्रधानमंत्री मोदी जी की नीतियों को आशीर्वाद देना चाहते हैं। इसलिए हम बड़े आराम से हाफ वे प्लस यानी बहुमत की सरकार बनाने जा रहे हैं और लोग बहुमत की सरकार देने के लिए हमारे को आतुर हैं।
प्रधानमंत्री जी ने एक बड़ा महत्वपूर्ण विषय उठाया कर्नाटक में कल अपने सभा में। उन्होंने कहा कि कांग्रेस अध्यक्षा, पूर्व अध्यक्षा सोनिया गांधी ने कर्नाटक में सोवरेनिटी की बात कही है, जो एक तरह से इस राज्य की में अलगाववाद पैदा करने की कोशिश है। आप किस दृष्टि से देखते हैं इसको?
देखिए, मैंने आपको पहले भी कहा है कि कांग्रेस पार्टी राहुल गांधी टुकड़े-टुकड़े गैंग को प्रोत्साहित करने वाले लोग रहे, लेकिन कुल मिलाकर के कांग्रेस पार्टी एक मानसिक दिवालियेपन से, एक मेंटल बैंकरप्सी से गुजर रही है। और जब मैं मेंटल बैंकरप्सी कहता हूं तो उनको बोध ही नहीं होता कि ये क्या बात कर रहे हैं, किस तरीके की बातचीत कर रहे हैं। सॉवरेंटी यानी संप्रभुता। हमारे यहाँ सोनिया जी भी, खड़गे साहब भी, इनके बेटे भी, बाकी लोग भी, जो भी कोई संसद की शपथ, शपथ लेता है या मंत्री की शपथ लेता है तो कहता है I owe my allegiance to the constitution of India and I shall uphold the sovereignty and integrity of the country. मैं भारत की संप्रभुता को अक्षुण्ण रखूंगा, ये शपथ लेते हैं। अब इस शपथ को लेने वाला व्यक्ति और लेने वाले लोग अगर कर्नाटक की संप्रभुता की बात करते हैं तो कर्नाटक के हजारों लोग जिन्होंने देश की आज़ादी के लिए अपना सर्वस्व लुटाया है, उनकी बेइज्जती है। और इस तरीके के विचार रखने का मतलब यह है कि आप देश को खंडित करना चाहते हैं और आप टुकड़े-टुकड़े गैंग के समर्थक हैं।